क्वेश्चन एक थोड़ा टेक्निकल लैंग्वेज वाला है, समझिएगा। ठीक है, famous relation in physics related moving mass and rest mass. देखिए, अगर किसी बॉडी का रेस्ट मास जो है, अभी इसको हम समझा देंगे लफड़ा क्या है। अगर किसी बॉडी का रेस्ट मास एम नॉट है, देखो पहले मास को माना जाता था कि मास एक कांस्टेंट क्वांटिटी है। कैसी है? कांस्टेंट है। कौन मानता था? ये सर आइजैक न्यूटन के बारे में बात कर रहे हैं। यानी किसी बॉडी का रेस्ट मास कितना है? एम नॉट है। और उसका जो मूविंग मास है, मतलब जब बॉडी मूव करती है तो उसका मास चेंज हो जाता है, वो एम है। ठीक है, हमारे जो न्यूटन साहब की जो फिजिक्स है वो क्लासिकल फिजिक्स कहलाती है। आपने क्लासिकल सॉन्ग सुने होंगे ना? सुने हैं क्लासिकल। जैसे क्लासिकल सॉन्ग में राधा बोलना है तो कैसे राधा बोलते हैं? वो कहें रा, अब राधा उठी और रिक्शा किया और घर पहुंच गई, तब उन्होंने कहा धा यहाँ आओ, बोले हैं राधा को बुला रहे थे, तब राधा को फोन किया जाएगा। मतलब जब रा बोलना शुरू किया तो राधा उठ के रिक्शे में बैठ के घर पहुंच करके अपना चाय नाश्ता कर बैठी, तब बोले धा। ये कौन से, कौन सा सॉन्ग है? मैं क्लासिकल का मजाक नहीं उड़ा रहा हूँ। क्लासिकल में गले का इतना लचीलापन उनका हो जाता है कि हर प्रकार के सॉन्ग वो गा लेते हैं। आजकल के थोड़े ही हैं कि काला कुत्ता काट खाएगा, हाँ जी हाँ हो गया काला कुत्ता, फिर काला भैंसा काट खाएगा, साले वहाँ जाके गा रहे हैं जा करके हैं। दो चार, दो चार छः महीने आठ महीने वो ऊपर रहे, इसके बाद पता चला दूसरा कोई आ गया, वो काला मुर्गा काट खाएगा। तो ये गाने साले हैं। तो क्लासिकल का मैं मजाक नहीं, मैं क्लासिकल को जनरल बात कर रहा हूँ, ठीक है। नहीं, हम इसलिए कह रहे हैं कि पता लगा कि अभी कोई यूट्यूब में अभी कमेंट करेगा साला ये क्लासिकल को मजाक उड़ाता है। मैं मजाक नहीं उड़ा रहा हूँ, मैं केवल बात कर रहा हूँ। तो हमारी जो न्यूटोनियन फिजिक्स है वो क्लासिकल फिजिक्स है। न्यूटन के नियम तभी वैलिड हैं जब बॉडी की स्पीड स्पीड ऑफ लाइट से बहुत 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 कम हो। लेकिन अगर लाइट स्पीड, जब बॉडी स्पीड ऑफ लाइट के इक्विवेलेंट चलना शुरू करेगी तो उनके नियम सब फेल हो जाएंगे। तब आइंस्टीन का आपका क्वांटम फिजिक्स लगेगी, ठीक है। तो आइंस्टीन साहब ने कहा था कि बॉडी का रेस्ट मास और ये जो मास है ये अलग-अलग होते हैं। अगर बॉडी रेस्ट में है, अच्छा आइंस्टीन भी कम नहीं थे, देखो किया क्या, एक बॉडी रखी, उन्होंने तौला, बोले ये इसका कैसा मास है, रेस्ट मास है, और बॉडी को चला दिया स्पीड ऑफ लाइट से। अब बोले इसका मास चेंज हो गया है, कहाँ गया, अच्छा मास चेंज हो गया, अब बढ़ गया घट गया, बाद अभी बाद में बात करेंगे, चेंज हो गया। फिर वो बॉडी लौट के आई, फिर आपने तोला, आपने कहा मास तो उतने है यार, तो मूर्ख बना रहे थे, बोले वो एनर्जी फॉर्म में रिलीज हो गया था, समझ में नहीं आएगा आदमी को, ठीक है। तो उन्होंने कहा कि रेस्ट मास और इसमें एक रिलेशन होता है, और रिलेशन ये दिया है इन्होंने, m बराबर m naught upon under root one minus v square, ये दिया है कि किताब में।
तो कहते हैं ये रिलेशन जो है, प्लस समझिएगा, rest mass of particle in terms of speed v and speed of light, यानी ये जो रिलेशन है वो इस वी क्या है, स्पीड ऑफ बॉडी, क्या है, स्पीड ऑफ बॉडी, और सी है speed of light, speed of light. तो रेस्ट मास और moving mass, speed of body और स्पीड ऑफ लाइट में एक रिलेशन ये है। और इसमें इस गलती से स्पीड ऑफ लाइट लिखना भूल गए, वो लिखा ना कि एक रिलेशन है, और in, uh, the relation first arose in the consequences special relative theory of Albert Einstein. मतलब रिलेटिव थ्योरी जब अल्बर्ट आइंस्टीन ने दी तो वहाँ पर रिलेशन उन्होंने बताया था। तो कहते हैं boy recalls relation almost correctly, वो जो एक बॉय था वो उसको हमेशा सही लिखता था, याद करता था, but forgot, uh, forgets where to put the constant C, लेकिन एक दिन भूल गया सी कहाँ रखें। फिर समझिए, बोले अल्बर्ट आइंस्टीन साहब ने स्पेशल रिलेटिव थ्योरी दी। रिलेटिव थ्योरी क्या होती है वो बाद में बात करेंगे, हर थ्योरी यहाँ नहीं बता रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि बॉडी का रेस्ट मास और डायनेमिक मास अलग-अलग होता है, उसका ये रिलेशन होता है जिसमें सी भी लिखना है। और एक लड़का हमेशा सही सही याद करता था, एक गलती भूल गया, सी लिखे कहाँ, हियाँ लिख दे सी, हियाँ लिख दे सी, हियाँ लिख दे सी, पूरे अपान लिख दे सी, सी कहाँ लिखी। तो कह रहे सही बताओ कहाँ सी लिखा जाए। बोले एक सिंपल सी बात है, फॉर्मूला हम याद कर लेंगे, जहाँ लिखना होगा वहाँ लिख देंगे। सुनिए ध्यान से, एल एच एस क्या है, मास, तो एल एच एस की डायमेंशन क्या है, माम, इसकी डायमेंशन क्या है, एम। तो ये कैसी क्वांटिटी होनी चाहिए
ये भी मासी होनी चाहिए।
यार, मास अपान मास आ जाएगा, कट नहीं जाएगा, मास डिवाइडेड बाय मास कट नहीं जाएगा, यानी ये क्वांटिटी डायमेंशनलेस होनी चाहिए। तो उसमें से ये तो भाई साहब डायमेंशनलेस हैं, ये है स्पीड, तो इसका मतलब स्पीड के नीचे क्या होनी चाहिए,
सी।
इस, भाई स्पीड के नीचे स्पीड लिख दें और उसका कर दें स्क्वायर, तो हो गई डायमेंशनलेस क्वांटिटी। बोले यह होना चाहिए। कैसे हमने जाना, हमने तो किताब में देख लिया, उसमें लिखा हुआ था, हमको तो आता था। हमने ये जाना कि मास की डायमेंशन बराबर मास की डायमेंशन। अब इसको अगर किसी डायमेंशन से डिवाइड कर दोगे तो डायमेंशन चेंज हो जाएगी, तो इसका मतलब डिनोमिनेटर डायमेंशनलेस क्वांटिटी होनी चाहिए। तो उन्होंने कहा कि भाई वी के नीचे सी कर दो, तो वेलोसिटी अपॉन वेलोसिटी डायमेंशनलेस हो जाएगी, ठीक है। तो ये रिलेशन उसमें होना चाहिए, समझ में बात। अच्छा, अभी मैं बात कर रहा था मास चेंज हो जाता है, अब वो इस, इससे कोई रिलेटेड है नहीं इस क्वेश्चन से। बॉडी का अगर रेस्ट मास एम नॉट है और मूविंग मास एम है तो मूविंग मास ज़्यादा होगा या कम होगा?
कम होना
नहीं होना चाहिए कि होगा भाई, मैथमेटिक, मैथमेटिकल रिलेशन आपके सामने रखा हुआ है। अब मैं आपसे क्वेश्चन पूछता हूँ, एक नंबर थ्री है, अगर थ्री को थ्री से डिवाइड करो तो कितनी वैल्यू आ जाएगी? थ्री को फोर से डिवाइड करो तो लेस देन वन, और थ्री को टू से डिवाइड करो तो ग्रेटर देन वन। यानी अगर किसी नंबर को उसी नंबर से डिवाइड करो, या सॉरी उल्टा बोल गए, किसी नंबर को वन से डिवाइड करो तो आपको वही नंबर मिल जाता है।
इसको उल्टा मतलब गलत तरीके से हम एक्सप्लेन कर रहे हैं। देखिए, अगर किसी नंबर को आप वन से डिवाइड करो तो वही नंबर मिल जाता है। अगर किसी नंबर को वन से बड़े नंबर से करोगे तो नंबर उससे छोटा मिलेगा, और किसी नंबर को वन से छोटे से डिवाइड करो तो नंबर उससे बड़ा मिलेगा। सही कर रहा हूँ नहीं कर रहा हूँ? अब देखो, अगर मैं एम नॉट को वन से डिवाइड करता, एम नॉट को वन से डिवाइड करता तो जो रिजल्ट आता वो क्या आता? एम नॉट आता। लेकिन आपने वन में कुछ माइनस किया है, वन में कुछ माइनस किया है, तो वन में कुछ माइनस किया है तो वैल्यू वन से बड़ी होगी या छोटी?
छोटी नहीं बड़ी होगी एम से बड़ी होगी।
हम किससे किस, मैं क्वेश्चन क्या पूछ रहा हूं, क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है आपसे?
अगर वन में हमने कुछ माइनस।
अकल को बहुत ज्यादा एक्सपेंड मत किया करिए। क्वेश्चन क्या पूछा गया? हमने कहा अगर वन में मैं कुछ माइनस करता हूं तो वैल्यू वन से बड़ी होगी छोटी होगी? छोटी होगी ना। यानी कि अगर एम नॉट को आप जिस नंबर से डिवाइड करें वन से छोटा है ना, यानी ऐसा कुछ है ना वन से छोटा, तो जो वैल्यू आएगी वो एम नॉट से बड़ी आएगी ना भाई। ये अगर, अगर मान लीजिए जीरो पॉइंट वन हो जाएगी तो ये टेन टाइम्स हो जाएगा ना, यानी मास बढ़ जाएगा। यानी जो आपका डायनेमिक मास है ना वो रेस्ट मास से कैसा है, बड़ा है। तो रे-, न्यूटन ने कहा कि अगर रेस्ट मास मान लीजिए फाइव के जी है और बॉडी वी स्पीड चलना शुरू हुई है, वी कौन सी स्पीड है, स्पीड ऑफ लाइट के लगभग बराबर है, बहुत कम स्पीड नहीं होनी चाहिए। तो न्यूटन ने कहा इसका मास बढ़ गया, ज़्यादा हो गया है। फिर लौट की बॉडी आई, तौला आपने कहा तो फाइव के जी की है, बोले जो बढ़ा था ना वो एनर्जी के फॉर्म में रिलीज हो गया। ठीक है, ये मास एनर्जी रिलेशन, ये, ये रेस्ट मास और डायनेमिक मास पे रिलेशन दिया गया था। समझ में बात नहीं आई, इससे कोई मतलब नहीं इस क्वेश्चन को। यहाँ था कि सी कहाँ पर एडजस्ट किया जाए और क्यों एडजस्ट किया जाए। ठीक है, इसको कर लीजिएगा।
बच्चों गलती से शायद एक जगह इस numerical में हमने न्यूटन बोल दिया है कि न्यूटन ने कहा मास बढ़ गया, ये न्यूटन ने नहीं कहा था, आइंस्टीन ने कहा था, शायद गलती से हो गया है, उसको आप करेक्ट कर लीजिएगा। ठीक है, ओके।